क्या किडनी की समस्या में blueberry जैसे फल को खाया जा सकता है? क्या blueberry को खाकर किडनी की समस्या को कम किया जा सकता है? आज की इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे और जानेंगे कि किडनी मरीज blueberry जैसे फल को खा सकते हैं या नहीं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Kidney Failure Treatment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़ी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वैसे तो सारे फल हमारी सेहत के लिए अच्छे माने जाते हैं, लेकिन कौन सा फल हमें किस डिजीज़ में फ़ायदा पहुंचा सकता है, इसे जानना भी हमारे लिए उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमने बिना जाने किसी गलत फल को खा लिया तो उससे हमें इस बीमारी में नुकसान भी हो सकता है और इससे हालात ठीक होने के बजाय और भी ज़्यादा बिगड़ सकते हैं। बात अगर किडनी के बीमारी की करें तो किडनी मरीजों को बहुत सारे फलों को खाने से मना किया जाता है, क्योंकि कई fruits potassium, phosphorus और vitamin C जैसे मिनरल से भरपूर होते हैं, जिनका अधिक सेवन डैमेज किडनी की समस्या में नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए किडनी मरीजों को ऐसे ही fruits को कंज्यूम करना चाहिए जिसमें potassium, phosphorus और vitamin C जैसे minerals कम पाए जाते हों। अब अगर बात करें blueberry जैसे फल की, तो blueberry को एक लो potassium फ्रूट की लिस्ट में शामिल किया जाता है। साथ ही इसमें phosphorus की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा कम पाई जाती है। इसलिए blueberry को खाना न सिर्फ किडनी के मरीजों को ही फ़ायदा पहुंचा सकता है, बल्कि इससे diabetes और ब्लड प्रेशर जैसी परेशानी को भी कम किया जा सकता है। आपको बता दें कि blueberry में fibre काफ़ी हाई अमाउंट में पाया जाता है, जो आपको पेट से जुड़ी समस्याओं से लेकर आपके वेट को कंट्रोल करने में भी मदद कर सकता है। इसके अलावा अगर आप blueberry का सेवन करते हैं तो इसके सेवन से आप कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी से बचे रह सकते हैं। साथ ही इसका सेवन आपको आंखों की समस्या, हार्ट से जुड़ी परेशानी और हड्डियों में होने वाली समस्याओं से भी दूर रख सकता है। तो अगर आप अपनी किडनी को ठीक रखने के साथ-साथ कई अन्य बीमारियों से भी खुद को दूर रखना चाहते हैं तो blueberry आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।